नमस्कार, मैं प्रियांशी मिश्रा और आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी। 18वीं LOKSABHA का पहला सत्र चल रहा है। इसमें पक्ष विपक्ष सभी आमने सामने जुबानी जंग करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन इसी बीच LOKSABHA के नेता प्रतिपक्ष RAHULGANDHI ने कुछ ऐसा बोल दिया जिसके चलते अब BJP नेताओं ने उनकी आलोचना करना शुरू कर दिया है और उनसे पूरे देश से माफी मांगने को कहा है। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर LOKSABHA में नेता प्रतिपक्ष RAHULGANDHI के भाषण से सियासी बवाल मचा हुआ है। सदन में संबोधित करते हुए RAHULGANDHI ने सत्ता पक्ष की ओर इशारा करते हुए कहा था कि जो लोग खुद को हिंदू कहते हैं वो हिंसा की बात करते हैं। आज की स्पेशल स्टोरी में हम आपको बताएंगे कि भूपेंद्र चौधरी ने किस तरह नेता प्रतिपक्ष RAHULGANDHI को लिया आड़े हाथ और साथ ही बताएंगे कि RAHULGANDHI ने स्पीकर को चिट्ठी लिखी और उस चिट्ठी में उन्होंने किस बात का जिक्र किया। RAHULGANDHI के बयान पर मच रहा है बवाल। हिंदुओं पर साधा RAHULGANDHI ने निशाना। LOKSABHA सत्र के दौरान हिंदुओं को बताया हिंसक। BJP नेता कर रहे हैं पूरे देश से माफी मांगने की बात। RAHULGANDHI के बयान पर सियासत तेज। LOKSABHA सत्र के दौरान RAHULGANDHI के हिंदुओं को हिंसक कहने पर जमकर बवाल मचा हुआ है। जुबानी जंग तेज और कटाक्ष के तीर और गंभीर होते हुए नजर आ रहे हैं। 18वीं LOKSABHA सत्र में जैसे ही RAHULGANDHI ने अपने भाषण में हिंदुओं को हिंसक कहकर संबोधित किया, उसी वक्त Narendra MODI ने उनका विरोध जताते हुए इस बयान को हिंदुओं को अपमानित करने की मंशा से प्रयोग किए जाने का आरोप लगाया। तो वहीं गृह मंत्री AMITSHAH ने RAHULGANDHI से हिंदुओं का अपमान करने के लिए पूरे देश से माफी मांगने की बात की है। आज यूपी में BJP के अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने PRESSCONFERENCE कर RAHULGANDHI पर तीखा हमला बोला है। उन्होंने RAHULGANDHI पर हिंदुओं का अपमान करने का आरोप लगाया है और कहा है कि बार-बार लॉन्च करने के बाद भी वो अपनी जगह नहीं बना पा रहे हैं। वहीं भूपेंद्र चौधरी ने LUCKNOW में की गई PRESSCONFERENCE में जमकर RAHULGANDHI के बयान की आलोचना की और RAHULGANDHI को झूठा कहा। उन्होंने कहा कि वो झूठ बोलने में एक्सपर्ट हैं और उसके बाद तुरंत भाग जाने में भी। CONGRESS की ये पुरानी आदत है, हिंदुओं को बदनाम करो। उन्होंने पहली बार ऐसा नहीं किया है।
अपने इस बयान के लिए भूपेंद्र चौधरी ने RAHULGANDHI से हिंदुओं का अपमान करने के लिए माफी मांगने की नसीहत भी दी है। इसी के साथ प्रतिपक्ष नेता RAHULGANDHI ने अपने भाषण के दौरान AGNIVEER और किसानों पर भी बयान दिया था, जिसको गलत ठहराते हुए भूपेंद्र चौधरी ने कहा कि RAHULGANDHI ने AGNIVEER और किसानों पर भी गलत बयानबाजी की है। साल उन्नीस सौ चौरासी में CONGRESS राज में ही सिखों का नरसंहार हुआ था, ये सबको पता है। आपातकाल में ही इन्हीं कांग्रेसियों ने आम जनता को प्रताड़ित किया था। पूर्व में इनकी सरकारों के मंत्रियों ने हिंदुओं को आतंकवादी भी कहा था। अब RAHULGANDHI ने अपने भाषण नेता प्रतिपक्ष के पद का अपमान किया है। हालांकि RAHULGANDHI के इस बयान और इतने बवाल के बाद उनके भाषण का यह हिस्सा हटा दिया गया है, जिसके बाद अब RAHULGANDHI ने भी स्पीकर को चिट्ठी लिखी है। चिट्ठी में RAHULGANDHI ने स्पीकर से जताई आपत्ति। LOKSABHA में दिए गए RAHULGANDHI के भाषण से एक बड़ा हिस्सा हटाए जाने पर नेता प्रतिपक्ष RAHULGANDHI ने नाराजगी जताई है। उन्होंने अपना विरोध जाहिर किया है और इसी संबंध में उन्होंने स्पीकर को चिट्ठी भी लिखी है। चिट्ठी में RAHULGANDHI ने कहा कि वो इस बात से शॉक्ड हैं कि उनके भाषण के एक बड़े हिस्से को सदन की कार्यवाही से हटा दिया गया है। RAHULGANDHI ने अपनी चिट्ठी में लिखा कि मैं ये पत्र राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान मेरे भाषण से निकाली गई टिप्पणियों और अंशों के संदर्भ में लिख रहा हूं। हालांकि सभा पीठ को सदन की कार्यवाही से कुछ टिप्पणियों को निकालने की शक्ति हासिल है, लेकिन इनमें केवल उन शब्दों को निकालने का प्रावधान है जिनकी प्रकृति LOKSABHA के प्रतिक्रिया तथा कार्य संचालन नियमों के नियम 380 में निर्दिष्ट की गई है। आपको बता दें कि RAHULGANDHI के भाषण से कौन-कौन से हिस्से हटाए गए हैं। पहला, जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटे हिंसा हिंसा, नफरत नफरत नफरत, असत्य असत्य असत्य, आप हिंदू हो ही नहीं। दूसरा, आप बात समझिए, ये इसीलिए चिल्ला रहे हैं क्योंकि तीर जाकर दिल में लगा है, दिल में जाकर तीर लगा है, इसीलिए चिल्ला रहे हैं। देखो चुप हो गए, देखिए ये सब चुप हो गए। तीसरा, BJP को आपको नहीं नहीं नहीं, Narendra MODI जी पूरा हिंदू समाज नहीं है, BJP पूरा हिंदू समाज नहीं है, आरएसएस पूरा हिंदू समाज नहीं है, ये BJP का ठेका नहीं है। चौथा, तीन जगह से हिंसा शब्द को भी हटाया गया है।
चौथा, यूज एंड थ्रो मजदूर हैं बृजभूषण सिंह। छठा, AGNIVEER स्कीम सेना की स्कीम नहीं है, ये पीएमओ की स्कीम है। पूरी सेना जानती है कि ये स्कीम प्राइम मिनिस्टर का ब्रेन चाइल्ड था, ये स्कीम सेना का ब्रेन चाइल्ड नहीं था। सातवां, तीन जगह से ADANI जी और एक जगह से AMBANI जी हटाया गया है। RAHULGANHI ने सदन में दिखाई थी भगवान की फोटो। LOKSABHA सत्र में अपने भाषण के दौरान भगवान शिव की तस्वीर अपने हाथ में लेकर दिखाई थी, जिसको लेकर RAHULGANHI की वजह से अब एक बार फिर से सदन में विवाद उठा और इस हरकत पर भूपेंद्र चौधरी की प्रतिक्रिया सामने आई। उन्होंने इस हरकत को अमर्यादित और अपमानजनक बताया है। हिंदुओं को नीचा दिखाने का आरोप उन्होंने RAHULGANHI पर लगाया है और हिंदुओं की भावनाओं को आहत करने का भी आरोप उन्होंने RAHULGANHI पर लगाया है। इसके बाद भूपेंद्र चौधरी ने कहा कि राहुल ने AGNIVEER योजना का नाम लेते हुए कहा कि शहीदों को मुआवजा नहीं दिया जाता, लेकिन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने तुरंत राहुल को एक्सपोज कर दिया और कहा कि एक करोड़ मुआवजा दिया जाता है। CONGRESS पार्टी हमेशा सेना पर सवाल उठाती है, उसे कटघरे में खड़ा करने का काम करती है। BIHAR में भी दिखा राहुल के प्रति विरोध। BIHAR के डिप्टी सीएम ने भी किया RAHULGANHI पर पलटवार। BIHAR भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और राज्य के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने नेता प्रतिपक्ष के तौर पर संसद में दिए RAHULGANHI के भाषण पर तीखी प्रतिक्रिया दी है। सम्राट ने कहा कि सभी हिंदुओं को हिंसक और नफरती बताकर RAHULGANHI ने संपूर्ण हिंदू समाज का अपमान किया है। उन्होंने सार्वजनिक रूप से माफी मांगनी होगी। चौधरी ने कहा कि सनातन और हिंदुओं को गाली देना, हिंदुओं को हिंसक आतंकवादी बताना राहुल की पुरानी फितरत रही है। दरअसल RAHULGANHI मानसिक रूप से बीमार है। ऐसे मानसिक रोगियों का कोई उपचार नहीं है। वे पूरी तरह से बीमार हो गए हैं। जैसी बातें उन्होंने संसद में कही वो कोई मानसिक रूप से बीमार व्यक्ति ही कहेगा। उन्होंने कहा कि संसद के पहले सत्र के दौरान नेता प्रतिपक्ष के तौर पर RAHULGANHI ने बचकाना भाषण देकर संसद और नेता प्रतिपक्ष की गरिमा को गिरा दिया है। RAHULGANHI की इस हरकत ने उन्हें एक बार फिर से पप्पू घोषित कर दिया है। उन्होंने एक पूरे समुदाय को हिंसक कहकर संबोधित किया है और इस बयान का शोर पूरे संसद में अभी तक गूंज रहा है। RAHULGANHI के इस बयान पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं और इसी के साथ आप देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।